मेवात में केएमपी तावड़ू पर वर्निंग बस हादसे के पीड़ितों ने कहा कि मेवातियों का ऋणी हादसे में उनकी मदद को जिंदगी भर नहीं भूलूंगा। घायलों में चार की हालत अभी भी नाजुक, सभी घायल अलग अलग अस्पतालों में हैं उपचाराधीन। बता दें कि मेवात के केएमपी यानी कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेसवे पर हुए हादसे के पीड़ित राकेश का कहना है कि बस में आग लगने के दौरान मदद करने वाले मेवात के युवाओं के वह ऋणी हो गए हैं। उनके द्वारा की गई मदद को वह जिंदगी भर नहीं भूल सकते। पीड़ित ने कहा कि यदि उनकी जगह कोई और होता तो शायद मदद नहीं मिलती। मेवाती मुस्लिम युवाओं द्वारा मदद नहीं मिलती तो सभी बस सवार लोगों की जान जा सकती थी। इसके अलावा राकेश ने नूंह विधायक आफ्ताब अहमद और गुरुग्राम लोकसभा क्षेत्र कांग्रेस प्रत्याशी राज बब्बर का अस्पताल जाकर परिजनों का हाल चाल पूछने पर भी आभार जताया। पीड़ित राकेश ने बतलाया कि हादसे में सभी घायलों का अलग अलग अस्पतालों में उपचार जारी है, जिनमें चार की हालत अभी भी गंभीर है, जिनका नब्बे प्रतिशत झुलस गया है। बता दें, वहीं जांच अधिकारी यादराम का कहना है कि अब तक 20 घायलों की एमएलआर काटी जा चुकी है, जो अलग अलग अस्पतालों में भर्ती है। अभी किसी के बयान दर्ज नहीं किए गए हैं। सभी मृतकों की पहचान की गई है। वहीं शनिवार तक आठ शवों की पहचान की गई थी, लेकिन रविवार को एक बच्ची के शव की भी पहचान कर ली गई। नूंह नलहड़ मेडिकल कॉलेज में कोई भी भर्ती नहीं है, सभी को अन्य अस्पतालों में रेफर किया जा चुका है। बता दें, पीड़ित राकेश के बयान पर ही तावड़ू सदर थाना पुलिस ने बस चालक की लापरवाही को लेकर मुकदमा दर्ज किया है। यह हादसा केएमपी मार्ग पर नूंह के धुलावट गांव की सीमा में हुआ था। रात के समय बस में आग लगने के कारण स्थानीय युवाओं ने पहले चलती बस को रुकवाया, फिर आग की लपटों से घिरी बस में सवार लोगों को निकालने के साथ साथ पुलिस को सूचना दी गई, जिसमें तीन युवाओं ने मुख्य भूमिका निभाई, जिनकी सभी प्रशंसा कर रहे हैं। आपको बता दें कि दोपहर तक पुलिस ने इस मामले में बस सवार एक पीड़ित राकेश के बयान पर मुकदमा दर्ज कर लिया है। राकेश ने रविवार को फोन पर कहा कि मेवात के मुस्लिम युवाओं ने जिस तरह से मदद की वह उसे भूल नहीं पाएंगे, भूल नहीं सकते। उनमें कोई हिंदू मुस्लिम भावना नहीं थी, वह सिर्फ घायलों की मदद करने के लिए बेताब थे, जिनकी मदद से तीस से अधिक लोगों की जान बच पाई। यदि यह युवा मदद के लिए सामने नहीं आते तो उनकी जान जाना निश्चित थी। आप देखें नूंह मेवात से लियाकत अली के साथ तावड़ू से शाहिद मेवाती की रिपोर्ट। आप देख रहे हैं मेवात का number one channel Mewat city news. हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।